नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस निशन में हूँ आपके साथ नैना यादा और सीधे बंगाल करूख करते हैं जहाँ पर वर्दमान में पें मोदी एक बड़ी रेली को सम्मुदित कर रहे हैं मोदी पे करिए आपको गाली देनी है मोदी को गाली दीजिए पूप गाली दीजिए अरे कोकला भार भार के गाली दीजिए लेकिन दिदे सुन लिजिए ओ दिदे बंगाल की गरिमा बंगाल की गवरों महीं पहचान का अपमान मत करिए आपका यहंकार अब बंगाल बरदास्त नहीं करेगा आपके तोलाबाजों आपके सिंडिकेट आपके कटमनी सिस्टिम को अब बंगाल कभी भी बरदास्त नहीं करेगा आर इसलिए बंगाल आज शोनार बंगला के संकल्प के साथ है बंगाल को आप नहीं चाहिए दिदी का कुशासन नहीं चाहिए बंगाल को चाहिए आशोल परिबर्तन आशोल परिबर्तन बंगला चाहिए दिदी भाईपोर हिंसार खेला बंगला चाहिए आशोल परिबर्तन बंगला चाहिए विकास बंगला चाहिए शिक्खाद शिल्पो कर्म समस्तान बंगला चाहिए नारी शुरक्खा बंगला चाहिए कुशोक्षम्मान बंगला चाहिए भाई मुक्त परिबर्ष बंगला चाहिए विकास बंगला चाहिए विशार्थ बंगला चाहिए बीजेपी सरकार बंगला तोरकार बीजेपी सरकार भाई और बहनों दीदी ने दस साल तक मां माटी मानुस के नाम पर बंगाल पर राज किया है लेकिन इन दिद्यों सभा में मा माटी मानुस नहीं मोदी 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 करते रहती है नमा नमापी नमानुस सरफ मोदी कर दो आपका प्यार मेरे सराखों पर आपके आशिरवात इतनी बड़ी तादाद में आई हुए मात आओ भेहनों के अंचिरवात इस मेरे लिए बहुत बड़ी टाकत है बहुत बड़ी उर्जा है मैं आपको बहुत बहुत बंदन करता हूं नहीं dire Phamagory by No जो सबसे बड़ी पीड़ा रही है उसकी उतनी चर्चा नहीं हुई जितनी की होनी चाहिए यह पीड़ा है बंगाल में दीदी का कुशासंद दीदी ने बंगाल में गवनन्स के नाम पर बहुत बड़ा गड़बड जाला किया है बंगाल में जिसका जो काम था वो अपना काम छोड़कर कुछ और ही कर रहा है सरकार को सरकार का काम लोगों की भलाई करना है लेकिन मंगाल में दीदी और उनके करीबियों ने गरीब तक पहुंचने वाले हर लाप को लूट लिया प्रशासन का काम है कल्यान की योजनाओं को तेजी से लागू करना लेकिन मंगाल में दीदी ने प्रशासन को विकास कार्यों में रोड़े अठकाने के काम में लगा दिया पुलीस का काम है कानून ववस्ता का राज बनाए रखना लेकिन दीदी ने पुलीस को पांटी के काम में लगा दिया तोला बाजो सिंडीकेट की सेवा में लगा दिया बंगाल के गरीबों बंगाल के मद्यमवार्ग यहां के नमजवानों यहां के महिलाओं यहां के बुजुर्गों को यहां के उद्यमियों को ब्यापारियों को कारोबारियों को ममता दीदी ने अपने कायर करतों के रहें पर छोड़ दिया जन्मदिन बनाना है तो टीमसी से पूछो गर बनाना है तो टीमसी को कट मनी दो राशन लेना है तो टीमसी को कट मनी दो कहीं अपना सामान ले जाना है अपना सामान लावना है तो TMC को कट मनी दो किसी को अपना सामान बेचना है तो TMC को कट मनी दो बंगाल की जनता से ल्यूट कर दिधी के करीबियों ने बड़े बड़े घर वनवा लिए बड़ी बड़ी गाड़ियां खड़ दिली दिधी ओ दिदी बंगाल के लोकों का अब लूट ने नहीं दिया जाएगा बंगाल की बीजेपी सरकार आशोल परिवर्तन लेकर आएगी ग्योजनाओं का जो पैसा सरकार की तीजोरी से निकलता है वो पूरा का पूरा लोगों तक पहुचेगा दिल्ली से एक रुपिया निकलेगा कलुकत्ता से एक रुपिया निकलेगा तो उस रुपिय के सो के सो पैसे लोगों के पास पहुचेंगे जन कल्यार के हर योजना को बंगाल में और तेजी से आगे बढ़ाया जाएगा पुली सिर्फ अपना काम करेगी और प्रशासन सिर्फ अपना काम करेगी आपके जीवन पर तोरा बाजो सिंडिकेट वालों ने जो दबाव डाला है बीजेपी सरकार आते ही वो हट जाएगा केंद्र की बीजेपी सरकार बंगाल की बीजेपी सरकार डबल इंजीन की सक्तिके साथ बंगाल के विकास के लिए डबल मेहनत करेगी बंगाल का भलाज चाहने वाले हर किसी को हम साथ लेंगे सबका मारदर्शन लेंगे हम पूरी इमानदारी से महनत करेंगे जिस बंगाल की बीजेपी के जन्म में बहुत बड़ी भूमी कहा है उस बंगाल की जितनी सेवा बीजेपी करे उतना कम होगी आपकी एक एक आवशक्ता आपकी एक एक ज़रुत को ध्यान में रखने हुए भारतिये जन्ता पार्टी के सरकार काम करेंगी नीतिया मनाई जाएगी उन्हें तेजी से लागू किया जाएगा साथियों दस साल तक दीदी की दुर्णिती रही है विभौक तो करो राज करो यानि बांटो और राज करो कि बीजेपी है बीजेपी का मन्त्र है जुक्त औक अरो शेवा करो यानि जोडो और शेवा करो की भावणा से काम करेंगी बीजेपी का मन्त्र है शकलेर साथ, शकलेर विकास, शकलेर विश्थास, याने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास. टी एमसी का मार रहा है, मा को सताओ, माटी को लूटो, मान उसका रखत बहाओ, भाई और बेहनों, कुछ बिहार में दो दिन पहले, जिन लोगों की मुर्त्य हुई, वो भी किसी मा के ही बेटे थे, लेकिन मम्ता दिदी की नीतियों ने, कितनी ही माओं से, उनके बेटे छिन लिये हैं, दिदी के मा, माटी मान उसकी, यही असलियत है, साथियों, इसी चुनाव के दोरान, हमने, शोमा मजबुदार्ची को भी, खोया है, दिदी के कुन्डों ने, बुजूर्ग, शोवा मुजबुदार्ची को, इतनी बहरम से पीटा था, कि आज भी, वो तस्वीर, आँखों से जाती नहीं है, आप, किसी मा के सम्मान की बात, दिदी, किस मा के सम्मान की बात करती थी, साथियों, आपने देखा पड़ा होगा, कि बिहार के पुर्णिया जिले के गाउं में, कल, एक मा और एक बेटे की चिता, साथ में जलाई गई, बहात रदय विदारक द्रश्य था, मा की मृत्यों, अपने बेटे की हत्या के सजवे से हुई थी, कौम था वीर्जवान, वो वीर्जवान, दो दिन पहले, अपने कर्तव्य का पालन करने, बंगाल की धर्तिक पर आया था, लेकिन यहाँ बंगाल में, पीट पीट कर, उस पुलीस अपसर की हत्या कर दी गई, मा ने, जब अपने वीर्जवान बेटे का शव देखा, तो मा ने भी, दम तोड़ दिया, क्या उस पुलीस अपसर की मा, दिदी, क्या वो आपके लिए मा नहीं थी, आप इतनी कठोर है, इतनी निर्मम है, इसका अंदाजा, बंगाल की किसी मा को कभी नहीं था, साथियों, दीजी की दुरनिती को, यहाँ पुर्बा वर्दमान के कुरुशकों ने तो, बहुत ज़्यादा भुखता है, डॉक्टर शामा पुषाद मुखर जी, और बाबा सावां बेकर जैसे, दूर दर्शी नेताओं के प्रयास होते, देश को दाबोदर घाटी जैसी, जल विद्युत परियोजना मिली थी, वो चाहते थे कि वर्दमान के खेत सोना उगले, यहाँ जगज़़ शिल्प लगे, लेकिन उनका ये सपना, आज तक सच नहीं हो पाया है, दान का कटोरा कहा जाने वाला हमारा बर्दमान, यहाँ के लोग, आज मुल्च सुविधाओं के लिए तरस रहे हैं, आज आदी के शुरुवाती वर्षों में, जो नहरे बनी, उसकी सही देखरेक तक, यहाँ की सरकार नहीं कर पाई, नहीं नहरे बनाना कभी दीदी की प्रास्विकताओं में ही रहा नहीं, धान पैदा करने वाले किसान हो, यहाँ आलू करशक, यहाँ हर कोई बिहाल है, ना सीचाई की सही सुविधा है, ना परियाप्त मंडिया है, ना स्टोरेज की सुविधा है, और ना उपज का उचित दाम मिल पा रहा है, आजकल आलू का सिजन है, तो स्थीती और भी बिगड़ रही है, बंगाल में क्रशक खेतों में परिशान है, सिर्फ और सिरफ दीदी का सिंडिकेट यहाँ खेती से कमा रहा है, कोल्ड स्टोरेज पर एक अधिकार से कमा रहा है, बंगाल में बीजेपी सरकार बनने के बाद, यह सभी हालत, मैं आपको वादा करता हूँ भायो बैनो, यह परिश्टिती सुधारी जाएगी, गरीब किसान को भी, कोल्ड स्टोरेज की सुधा मिले, फुड़ पार्क की सुधा मिलाए, यह सुनिस्चित किया जाएगा, बंगाल में बीजेपी सरकार बनने के बाद, यहां के मेरे किसान भायो बैनों को फसल भीमा योजना का जादा लाब मिलेगा, बंगाल में बीजेपी सरकार बनने के बाद यहां सीचाइप परियोजनाओं में और तेजी लाई जाएगी नहरों की शमता बढ़ाने का काम तेज किया जाएगा किसानों को सोलर पंप, सोर पंप देने वाली कुसूम योजना हो किसान क्रेडिट काड योजना हो ऐसी हर स्कीम, बंगाल की डबल इंजिन वाली सरकार दो गुनी सक्ति से लागू करेंगी साथियों, किसानों से दीदी की दुश्मनी का सबसे बड़ा उधारन है पी-एम किसान सम्मान निदी पर बंगाल में रोक दीदी, ओ दीदी जड़ा ये तो बखाओ, आपको किसानों से क्या दुश्मनी है चलो मोदी से दुश्मनी मान ली किसानों से क्या दुश्मनी है अरे बंगाल के हर किसान के बैंक घाते में अगर मोदी सरकार सीधे पैसे जमा कराना चाहती है तो आपको तकलिब क्या है आपने ऐसा क्यों किया देदी आपके कितने ही छोटे बड़े काम भाईयों बैनों कोरोना कालों है इस पैसे से हो जाते है अब बंगाल में दो महीं दीदी गई जैसे ही दीदी की सरकार जाएगी प्रधान मंत्री किसान सम्मान योजना को तूरंत लागू किया जाएगा पहली ही कैमिनेट में बंगाल की बीजेपी सरकार इस पर फैसला लेगी और दीदी ने बंगाल के हर किसान का जो अठारा हजार टक्का रोका है कितना अठारा हजार कितना जरद जो से बताईये कितना कितना रोका है अठारा हजार टक्का जो किसान के खाते में जाना चाहिए था मैं आपको वादा करता हों किसान के खाते में अथारा हजाना तक का पाव जमा कर दिया जाएगा साथियों दीदी की दूर्णीती ने सिर्फ पुर्शक के हीतों से ही नहीं बलकि यहां के हर परिवार की सुविदा और स्वास्त से भी खिलवार किया है देशाच बिजली के उत्पादन में सरप्रस है लेकिन यहां बिजली की नियमित सप्लाई तक नहीं मिल पा रही है यहां के बच्चों की हमारी मातों बेहनों बेटियों की इस परेशानी की दीदी को परवाई नहीं है यहां के हमारे गरीब भाई बेहन आर्थनिक वाला जहरिला पानी पिनों को बजबूर है लेकिन इससे भी दीदी को कोई मतलब नहीं है दस साल दीजी ने गरीबी के लिए जो दिखावा किया है वो अब देश के सामने आ रहा है मैं वर्दमान की इतनी बड़ी में तादाद में आई भी बेनों को बेटियों को और पुरे स्थेत्र के बेनों बेटियों से एक बात कहना चाहता हूँ आपके इस सेवक ने अपनी जिम्मेदारी समत्ते हुए हर गर पाईप से सुद्ध जल पहुँचे इसके लिए बहुत बड़ी योधना शुरू की है यहाँ पर रुकरे एक ब्रेक के लिए कबरे आगे भी जा रही है झाल